Hello and welcome back again friends, मैं मनीष सैनी एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को लेकर जो कि रिलेटेड हैं एम्स NORCET 2021 से। जैसा कि आप सभी जानते हैं, एम्स NORCET 2021 में आवेदन करने की जो लास्ट डेट है वो खत्म हो चुकी है। अब आप ना ही तो आवेदन कर सकते हैं और ना ही पेमेंट कर सकते हैं। हमारे पास कमेंट्स पे कमेंट्स आ रहे थे कि हमारी फ़ोटो सही नहीं लगी है, हमारे सिग्नेचर सही नहीं हुए हैं, हमारी कैटेगरी चेंज हो गई है, इसके अलावा हमारा जो पेमेंट है वो सक्सेस नहीं हुआ है, तो उसी को लेकर डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको बता दें पेमेंट वालों के लिए कि जिनका पेमेंट अभी तक भी सक्सेसफुल नहीं दिखाया है या फिर अभी आगे नहीं दिखाएगा चौबीस घंटे में, तो उनको जो उनका पैसा है वो वापस रिफंड किया जाएगा। आप घबराएं नहीं, आपका जो पैसा है, आपका जो पेमेंट है फीस की, वो आपको उसी अकाउंट में लौटाई जाएगी जिस अकाउंट से आपने पेमेंट किया था। यदि आपने ई मित्र वाले की हेल्प से फॉर्म फिल किया था तो ई मित्र वाले के अकाउंट में आपका पैसा आएगा। कब आएगा? जैसे ही रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा, रिजल्ट डिक्लेयर होने के नब्बे दिन के अंदर आपका जो पैसा है वो आपको मिल जाएगा। तो इसके अलावा दूसरी बात ये थी कि हमारी कैटेगरी चेंज हो गई है, कुछ जनरल वाले ओबीसी में आ गए, ओबीसी वाले जनरल में क्लिक हो गया, गलती से हो गया, किसी ने जानबूझ के तो कौन करता है, लेकिन किसी से एससी है उससे एसटी हो गया, जो भी कैटेगरी आपसे चेंज हुई हैं वो भी आप चेंज कर सकते हैं। कब से कब तक कर सकते हैं वो नोटिफिकेशन उन्होंने जारी किया और बताया है, उसी पर अपन डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसे कि ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन है वो तो ख़त्म हो चुका है, इस पर तो बात करेंगे नहीं। रजिस्ट्रेशन फॉर्म में आपने कुछ एडिट अगर आपको करना था तो आपने एक तारीख तक कर दिया होगा। इसके अलावा अब बात करते हैं कि किसी की फ़ोटो सही नहीं लगी है, किसी के सिग्नेचर सही नहीं हुए हैं, किसी का जो थंब इंप्रेशन है वो सही नहीं लगा है, वो कब तक यहाँ पर कर सकते हैं। तो आपको बता दें फ्रेंड्स, छः तारीख से लेकर ग्यारह सॉरी फ्रेंड्स नौ तारीख तक यहाँ पर आप कर सकते हैं। आपको पूरे चार दिन मिलने वाले हैं, छः सात आठ और नौ, चार दिन आपके पास रहेंगे। किसी भी स्टूडेंट के पास अगर जी मेल पर मैसेज आता है कि आपका फ़ोटो रिजेक्ट किया गया है, आपका सिग्नेचर रिजेक्ट किया गया है या फिर कुछ भी रिजेक्ट किया गया है, तो आप लॉगिन करके अपने उसमें करेक्शन कर सकते हैं। चार दिन में के अंदर ही आपको करना है, इसके बाद आपको मौका नहीं मिलेगा। इसके अलावा फाइनल जो स्टेटस है आपका कि भाई आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट किया गया है या नहीं किया गया है, उसका जो स्टेटस वो बारह को दिखाएंगे। और इसके अलावा जो आपके एडमिट कार्ड है वो चौदह को आ जाएंगे। चौदह को जैसे ही एडमिट कार्ड आएंगे उसमें आपका सेंटर कहाँ आया है, किस ज़िले में आया है, आपका कौन सी पारी में होगा, पहली में होगा कि दूसरी में होगा, यदि पारी वाइज एग्जाम हुआ तो, और आपको वहाँ पर कब पहुँचना होगा, सारी जो गाइडलाइंस है वो आपकी आ जाएंगी। और बीस तारीख को आपका एग्ज़ाम होने वाला है। अगर फिर भी आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है फ्रेंड्स तो आप हमें कमेंट फिर भी कर सकते हैं, हम आपका हर एक जो कमेंट है उसको पढ़ने के बाद रिप्लाई देने का प्रयास करते हैं। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि दोस्तों तक पहुंच सके जानकारी, और चैनल को SCRIBE कर लें ताकि हर एक हर एक अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।